हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं राहुल शर्मा, आपका बिजनेस स्टडी मेंटोर, जिसे आप प्यार से खली सर के नाम से भी जानते हैं। तो कैसे आप सभी? तो आप सभी का स्वागत कर रहा हूं Eazily के प्लेटफॉर्म पर। और कौन सा चल रहा है? शिखर 2.0 रीलोडिंग एंड अपलोडिंग। तो भैया 2.0 की बात चल रही है, तो देखा होगा आपने क्लास का लेने का तरीका थोड़ा और मज़ेदार कर दिया है, टॉपिक्स को थोड़े और छोटे-छोटे कर दिए हैं, मज़ेदार तरीके से समझाया जा रहा है। कंसेप्ट अगर क्लियर हो जाएगा तो Business Studies में डरने की ज़रूरत नहीं है भिड़ू, एकदम यूँ करवा देंगे, टेंशन नहीं लेने का। जैसे कि जैकीदा बोलते हैं भिड़ू, अरे बच्चा है तू मेरा, बच्चा है तू, बच्चा है मेरा, बच्चा है। तो वैसे ही जब आपको कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा तो फिर आप अपने दोस्त को बोल सकते हो भिड़ू टेंशन नहीं लेने का, बच्चा है मेरा, अभी करवा देंगे। तो कंसेप्ट क्लियर करने की बात जब चल रही थी तो Organising चैप्टर हमारी बात चल रही है, और Organising में हम किसकी बात करेंगे आज? तो भैया स्ट्रक्चर्स को हमने कवर कर लिया, फंक्शनल डिविजनल कवर कर लिया, फॉर्मल इनफॉर्मल कवर कर लिया। अब बात करेंगे एक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक की जो एग्जाम्स में काफी बार पूछा जाता है किसी ना किसी रूप से, चाहे एक नंबर का आपका एमसीक्यूज आने लगे वो हो, कई बार आपके 3 नंबर के अंदर भी इसको पूछा जाता है, और उसका नाम है डेलीगेशन, या हम बोल सकते हैं delegation of authority. होता यूं है, बड़ा सिंपल सा है कि हर आदमी सारा काम कर ले पॉसिबल नहीं है। मतलब एक ही आदमी सारे काम कर ले पॉसिबल है क्या? नहीं है। वो फाइनेंस भी देख ले, वो अकाउंटिंग भी देख ले, वो प्लानिंग भी कर ले, वो मार्केटिंग भी कर ले, वो सब कर ले, हो सकता है क्या? नहीं। और करेगा तो रायता फैलेगा नहीं फैलेगा? फैलेगा। नुकसान होगा नहीं होगा? होगा। काम में डिले होगा नहीं होगा? होगा। क्या काम अच्छी तरह हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। तो क्या चाहिए? डेलीगेशन चाहिए। मतलब रूटीन काम जो है रोज के वो किसी और को दे दो ना यार, और फिर आपका जो मेन काम है, फोकस जो है प्लानिंग को लेके या फिर रिसर्च एंड डेवलपमेंट को लेके, फ्यूचर इंस्पेक्शन को लेकर, आर एंड डी करने के लिए, बिजनेस एनवायरनमेंट को एनालाइज करना, जो भी आपका मेन फोकस है उस पर ध्यान दे सकते हो। सेम आपके घर में भी देखने को मिला, मम्मी बोलते सारा काम मैं करती हूँ दिन भर, तो पानी की बोतल नहीं भर सकता, कूलर नहीं भर सकता। अगर आप ये कर दोगे तो क्या करा मम्मी ने, आपको डेलीगेट कर दिया है पावर्स, अथॉरिटी कि ये आपका टाइम है, आपका काम है, अब आप कब करोगे, आपको करना है, नहीं करा तो फिर आपकी जिम्मेदारी बनती है या नहीं बनती, वो पढ़ना ज़रूरी है। ठीक है, जैसे आप अपने छोटे भाइयों को करते हो ना, थोड़े से आप जब सबसे छोटे होते हो तो सारा काम आपको बोल देता है, फिर आपसे नीचे छोटा आएगा तो बोले मैं क्यों करूँ, तू कर थोड़ा सा काम, अरे ये काम तो करिए, ये काम तो करिए। तो हर कोई डेलीगेट करता ही है, क्योंकि एक आदमी सारे काम कर लिए पॉसिबल नहीं है।
चलिए जी, तो जैसे कि बताते हैं कि रिश्ता मजबूत होना चाहिए, नॉट लाइक कसौटी जिंदगी का, ठीक है। बस देखा नहीं होगा आप लोगों ने, you are that from generation जो कोई सुना नहीं हो कसौटी जिंदगी का। हमारे टाइम पे डेली सोप आता था यार, मतलब वाहियात मेरे लिए था, बाकी पूरी दुनिया के लिए तो गजब था, डेली सोप था, ठीक है। मम्मी है वो आठ साढ़े आठ का शो होता था, आप घर पहुँचे घर खेल खुला के मम्मी वही चैनल देख के चालू थी, स्टार प्लस पे आता था। तो हमें यहाँ पे उनकी बात नहीं करनी, हमें हमारे रिश्ते की बात करनी है। करना क्या है, प्ले स्टोर पे जाना है, ईजीली डाउनलोड कर लेना है। आपको देखोगे इस तरह से आपके पास एक ओपन हो जाएगा, क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक कर देना है। छोटे से information, name, email ID, gender, आपका एड्रेस ऑटोमेटिक ले लेगा, नहीं लेगा टाइप कर देना, मोबाइल नंबर आपको डाल देना है, ओटीपी आ जाएगा, वेरीफाई करने के लिए क्लिक कर देना। इसके बाद आप देखो तीन आपको यहाँ पे आपको जो है थंबनेल्स दिख रहे होंगे, एक कॉम्पिटिटिव प्रोफेशनल एग्जाम का दिखेगा, क्लास इलेवन ट्वेल्थ का दिखेगा एंड सी यू ई टी का दिखेगा, जो आपको करनी है तैयारी सी यू ई टी की क्लास ट्वेल्थ के बाद एग्जाम देना है, उसकी तैयारी भी हम करवाएंगे, चिंता ना कीजिए, तैयार रहिएगा। उदय शिखर जो बैच है ये कॉमर्स के लिए बेटा, जो आप कर ही रहे हो, ये इलेवंथ है एंड ये ट्वेल्थ है। यहाँ हम प्रारंभ और टॉपर्स की बात करते हैं, इलेवंथ एंड ट्वेल्थ, और यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं, आगे बढ़ जाना। तो आप यहाँ देखने को मिलेगा accountancy, business studies, economics, mathematics. वैसे पर सब्जेक्ट की प्राइस लिखी हुई है, पर हमने बोला आप तो पूरा लीजिए, और पूरा लेने की प्राइस ये है आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, पर हमने बोला फ्री करना है, आपसे पैसा नहीं लेना, ऐड टू कार्ट कर देना और यहाँ पे फ्री इजीली कूपन को टाइप कर देना। जैसे ही करोगे ये पूरा कोर्स पूरे सेशन के लिए आपके लिए फ्री है, और साथ ही साथ आपको डीपीपीज मिलेंगे सॉल्व करने के लिए, जिसको आप बड़े आराम से, बड़े प्यार से, बड़े मज़ेदार तरीके से सॉल्व करके मज़ा आ जाएगा, वीडियो शानदार। तो इसी तरह सिलसिला आगे बढ़ाते हैं, जैसे बात की थी डेलीगेशन को लेके, उसी की बात हम करते हैं, डेलीगेशन हमसे क्या कहना चाहता है। <clears throat> तो meaning of delegation of authority, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो पिक्चर्स के अंदर, बड़ा सिंपल सा है, delegate to increase your productivity. भाई ऑब्वियसली बात है ना, आप जैसे मान लो सारे काम यही करेगा तो फिर इसकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी नहीं होगी। क्या करे, इसने कुछ काम बांट दिए, फिर इसने अपने कुछ काम बांट दिए, तो हर कोई क्या कर सकता है, अपने आप को डेलीगेट करवा सकता है, अपनी पावर्स, अपनी अथॉरिटीज को कुछ ट्रांसफर कर सकता है, और फिर वो खुद क्या कर सकता है, मेन जो उसका मेन एरिया है, फोकस एरिया, जो इंपॉर्टेंट एरिया, उस पर क्या कर सकता है, ध्यान लगा सकता है, है ना। चलिए, तो डेलीगेशन कहना क्या चाहता है, the manager starts by outlining his duties to his teammates. He purposefully delegate part of his duty to his staff. तो आउटलाइन करता है, आउटलाइनिंग हिज ड्यूटी। तो भैया बच्चे बताया मैंने आपको, अगर सारा काम वो करना चाहेगा तो फिर उसका हाल ऐसा हो जाएगा, क्या हो जाएगा? ऐसा हो जाएगा, फ्रस्ट्रेट हो जाएगा, परेशान हो जाएगा, अरे यार क्या है, मैं सारे काम करूँ, ये ले धम, फ्रस्ट्रेशन दिखना चालू हो जाएगी। तो आउटलाइन करता है, वो क्या करता है, आउटलाइन इज ड्यूटीज, कि ये, ये काम जो है ना, ये रूटीन जॉब है, रेगुलर बेसिस पे पूछा जाता है, तो ये आउटलाइन कर दो, ये तुम कर लिया करो, ठीक है। कुछ पावर्स अपने पास इंपॉर्टेंट तो अपने पास ही रखेगा, जैसे सिंपल सी बताता हूं मैं, अब डेलीगेशन और डिसेंट्रलाइजेशन दो वर्ड आएंगे। डेलीगेशन होता है कि बेटा जब हम अपनी इमीडिएट सबॉर्डिनेट को अपनी अथॉरिटी ट्रांसफर करता है, मतलब जब एक सुपीरियर अपनी इमीडिएट सबॉर्डिनेट को अथॉरिटी ट्रांसफर करता है ना, उसको बोलते हैं डेलीगेशन। और यही चीज जब रेगुलर बेसिस पे हर कोई ट्रांसफर करता है, ट्रांसफर करता है, ट्रांसफर करता जा रहा है, और down to the soft floor level, to the company का जो लोअर लेवल है वहां पे भी अगर ऐसा होता है शुरुआत से लेकर एंड तक, तो हम उसको बोलते हैं भैया डिसेंट्रलाइजेशन हो गया फिर वो। पर जब एक जगह आके रुक जाता है कि इसने इसको ट्रांसफर किया, अब ये किसी और को ट्रांसफर नहीं कर रहा, तो ये बोला जाएगा भैया क्या कर रहा है, डेलीगेशन कर रहा है। क्या कर रहा है, डेलीगेशन कर रहा है। Is it clear? आगे बात समझ में। So basically after delegating the task, the manager also give his subordinate some of the decision making authority so the task can be completed effectively. Obviously बात है भैया, अगर उसे आप रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दिया, तेरे को ये काम करना है, आज से तेरे ऊपर ये जिम्मेदारी है, तुम इसको सरोगे, अरे करेंगे कैसे, डिसीजन मेकिंग पावर तो दे दो सर। हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी तो दे दिया, पर उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल करने के लिए जो अथॉरिटी चाहिए, जो डिसीजन मेकिंग थोड़ी सी आपके पास पावर होनी चाहिए, अगर वो नहीं है तो फिर हो जाएगी समस्या, प्रॉब्लम। क्यों हो जाएगी भैया, वो कहां से करेगा बताइए जरा, कर पाएगा क्या? रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमने दे दी, पर रिस्पॉन्सिबिलिटी फुलफिल करने के लिए जो उससे पावर चाहिए वो नहीं दी, तो हो सकता है, नहीं हो सकता। तो आप उसको ड्यूटीज तो दो, पर ड्यूटीज को फुलफिल करने के लिए जो पावर चाहिए वो भी देना जरूरी है। तो बेसिकली हम ये बोल सकते हैं a process of entrusting responsibilities authorities to the subordinate. पहली बात एक प्रोसेस है जहां आप सामने वाले के ऊपर क्या कर रहे हो, रिस्पॉन्सिबिलिटीज दे रहे हो, ठीक है, एंड क्रिएटिंग अकाउंटेबिलिटी। भाई कंप्लीट होना चाहिए काम, नहीं हुआ क्यों नहीं हुआ, किस वजह से काम कंप्लीट नहीं हुआ। To those employees who are entrusted responsibilities and authorities. तो बेसिकली हम बोल सकते हैं delegation refers to downward transfer of authority from superior to subordinate. जैसे भैया दिख रहा है आपको करते हुए, चलिए आप ये काम करिए, अरे आप ये करिए, आपको ये काम करना है, आपको ये काम करना है, आपसे एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो क्या कर रहे हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी ट्रांसफर कर रहे हैं अपनी, चिल्ला चिल्ला के।
तो सुपीरियर टू सबॉर्डिनेट मूवमेंट होता है, मतलब ये डाउनवर्ड मूवमेंट होता है। सुपीरियर अपने पावर्स, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसको देता है बेटा? कुछ पावर्स को रिस्पॉन्सिबिलिटी सबॉर्डिनेट को देता है। रिस्पॉन्सिबिलिटी देता है, साथ ही साथ उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल करने के लिए कुछ पावर्स अथॉरिटी दी जाती है कि भैया आप ये टाइप ऑफ डिसीजंस ले सकते हो। क्लियर है? चले आगे। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं, delegation does not mean abdication. अब इसको यही समझेंगे, बाद की बात बाद में करेंगे। क्या होता है, कई बार हम किसी को काम पकड़ा देते हैं ना, फिर वो काम पूरा नहीं होता, हम उसके ऊपर थोपना चालू कर देते हैं। ठीक है, जैसे कि <clears throat> दादाजी ने पापा को काम बताया, पापा ने वो काम अपने बेटे को बताया, रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी, ये काम करना है। ठीक है, इनके ऊपर थी वो काम करने की जवाबदेही, क्योंकि इनका वो काम था, उस पद पे ये थे, उस पोजीशन पे ये थे, वो काम को करना था। ये नहीं करके आप बोले यार रोज का काम करना पड़ता है, ये बेटे को तो छोटा मोटा काम है वो सीख भी जाएगा। होता है अपने घर में, बैंक उनका होता है, पापा बोलते हैं बैंक का काम आज से तू करना चालू कर दे, सीख भी जाएगा। पापा कहने के टाइम बच जाता है यार, वो बैंक जाना पड़ेगा, बेटा है, बच्ची है, गुड़िया घर में, वो चल जाएगी, वो सीख भी जाएगी। अब मान लो कुछ गलती हो गई, जो काम दिया गया था वो पूरा नहीं हो पाया, तो यहाँ पे अकाउंटेबिलिटी किसकी आएगी, कौन जवाबदेही है यहाँ पे? यहाँ पे जवाबदेही बेटा बेटी है या जिसके पास ये जिम्मेदारी थी? जिम्मेदारी थी पापा के पास, तो अकाउंटेबिलिटी किसकी आएगी? पापा की आएगी। मीन्स अगर आपने रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी, डेलीगेट कर दी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसका मतलब ये नहीं कि यार काम कंप्लीट नहीं हुआ तो सामने वाले पे थोप दोगे आप। नहीं भैया, ऐसा नहीं कर सकते कि मैंने तो उसको बोला था वो नहीं कर पाया। अरे आपने दिया काम तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि ये देखना कि वो काम ढंग से कर पा रहा है नहीं कर पा रहा। अगर नहीं कर पा रहा तो कोई मुश्किल आ रही है, क्या मुश्किल आ रही है उसको हल करा, चेक किया, बस लास्ट में आपने बोल दिया मैं तो उसको दिया उसने कंप्लीट नहीं कर पाया, तो आप अपनी जिम्मेदारियों से बच नहीं सकते। समझ में आ गई बात? तो चलिए पढ़ लेते हैं। Delegation is not a process of abdication, which means accountability is absolute. Accountability change नहीं हो सकती, पावर डेलीगेट कर सकते हो पर अकाउंटेबिलिटी बदली नहीं जा सकती। Accountability never be passed or delegated. After creating accountability on subordinates, the superior also remain accountable. तो आप भैया जरूर पूछ सकते हो उससे कि भैया आपसे काम क्यों नहीं हुआ, पर अपनी जवाबदेही आप उसके ऊपर थोप नहीं सकते, सजा तो आपको ही मिलेगी। ठीक है, चाहे सामने वाले ने काम करा है या नहीं करा। होता है ना कई बार पापा को काम बोलते हो और आप किसी और को डेलीगेट कर देते हो और वो नहीं करता, पापा आपको ही बोलेंगे मैंने तेरे को कहा था, तू पूछ लेता उससे काम हुआ नहीं हुआ, तू क्यों नहीं गया, ध्यान क्यों नहीं दिया। तो अकाउंटेबिलिटी किसके ऊपर आती है? आपके ऊपर। आप क्या बोलते हो, ठीक है पर सॉरी अगली बार मैं ही कर लूंगा। समझ में आ गई बात? सो बेसिकली यही है एग्जाम्पल, जैसे बहुत एग्जाम्पल के साथ समझ लो बड़ा ईजी रहेगा। If the sales manager is assigned a target of selling thousand units, ठीक है, हजार यूनिट बेचना है एक महीने के अंदर। He divided his target among the five salesman working under him. One of the salesman fell sick. Sales manager को टारगेट मिला हजार यूनिट बेचना है महीने भर के अंदर। सेल्स मैनेजर की टीम में पांच जने थे, एक दो तीन चार पांच, ठीक है, पांच जने थे। तो उसने बोला भैया दो सौ तुम बेचना, दो सौ, दो सौ, दो सौ, दो सौ, पांचों काम दे दिया। अब इनमें से एक जना जो गबरू जी हैं वो हो गए बीमार। बीमार होने की वजह से अपना सेल नहीं कर पाए, इस वजह से सिर्फ आठ सौ यूनिट ही बिक पाया। कितना बिक पाया? आठ सौ unit. In such a situation the accountability किसके ऊपर आएगा बेटा? मैनेजर के ऊपर आएगा, ना कि गबरू जी के ऊपर आएगा जो बीमार हो गए थे। क्योंकि यहाँ पे सेल्स मैनेजर को ध्यान देना चाहिए, अच्छा वो नहीं आ रहा क्यों बीमार हो गया, अच्छा किसी और को अपन टारगेट देते हैं, भैया पचास पचास तुम और बेच लेना, ऐसा कर सकता था, या किसी और को हायर कर सकता था, पर उन्होंने ध्यान नहीं दिया। बाद में एंड एंड बोल रहे वो बीमार हो गया इसलिए वो नहीं कर पाया, उसकी जिम्मेदारी। बोले भैया उसकी जिम्मेदारी नहीं है, टारगेट आप हो, मैनेजर आप हो, रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है, आपको करना चाहिए था। He should have checked in between and supervised from time to time whether the work is going in right direction or not, then take timely action. तो उसको ध्यान रखना चाहिए टाइम टू टाइम कि सही तरह से काम चले। भाई हफ्ते भर पूछ लेता, पांच दिन पूछ लेता, चौथे दिन पूछ लेता कि भैया कितना टारगेट हो गया, फिर पता तो भैया नहीं है वो गबरू जी जो है वो तो बीमार हो रखे हैं, वो टारगेट नहीं कर पा रहे, वो उनकी तबीयत खराब है, अच्छा चलो कोई बात नहीं, काम करो, फिर पचास पचास तुम बांट लो या किसी और को हायर कर लो, कर सकते थे ना। पर लास्ट मोमेंट में आपने देखा वो चीज़ नहीं हुई और फिर आप किसी और को अकाउंटेबल कर रहे हो, वो पॉसिबल नहीं होगा। क्लियर है? आगे बात समझ में चले आगे, चलिए जी। Importance ऑफ डेलीगेशन, डेलीगेशन क्यों जरूरी है, क्या बोलना चाहता है हमसे ये? ये बोलना चाहता है effective administration, employees development, motivation of employees, facilitate organizational growth, basis of management hierarchy, better coordination, reduce the workload of managers and basis for superior subordinate relationship. इस बारे में बात बोलता है, एक एक करके सब पढ़ेंगे ये Importance क्या करता है। वैसे तो आप जब इनकी टॉप पॉइंट्स पढ़ते हैं तो कहीं ना कहीं हमें चीज़ें समझ में आ जाती है।
इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन कैसे होगा भैया? अब मैनेजर जो है फ्री हो चुका, टेंशन नहीं है, अब वो ज़्यादा बेटर वे में काम कर सकता है, फोकस करेगा, जो सबॉर्डिनेट्स उनको थोड़ी पावर मिल गई वो भी थोड़ा फोकस होकर काम करेंगे। एम्प्लॉय डेवलप होगा नहीं होगा, क्योंकि सबॉर्डिनेट्स को मौका मिलेगा अपने को साबित करने के लिए, मोटिवेट होगा जब उनको ड्यूटीज़ दी जाएगी, उनको उन पर ट्रस्ट दिखाया जाएगा। तो कहीं ना कहीं क्या होता है, जब इन पॉइंट्स को पढ़ते हैं तो हम कहीं ना कहीं खुद ही इन चीज़ों को समझना चालू करते हैं, भाई कहना क्या चाहता है। अगेन द थिंग इज, अगर हमने क्या समझ लिया, कंसेप्ट समझ लिया, उसका मतलब समझ लिया, तो कहीं ना कहीं अब इन वर्ड्स के, इन जो हम बोल सकते हैं हेडिंग्स है, इनके द्वारा हम कहीं ना कहीं एक्सप्लेन कर सकते हैं, ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए एक एक कर लेते हैं। Effective administration, managers transfer ordinary work to their employees through the delegation process. ये तो पढ़ा है हमने। ऑर्डिनरी जो वर्क होता है, जो रोज़मर्रा के काम होते हैं, रेगुलर बेसिस पर करने होते हैं, और उसकी वजह से काफ़ी टाइम वेस्ट होता है मैनेजर का, तो वो काम क्या करता है, ट्रांसफ़र कर देता है। They may now focus their attention to the crucial issues. The primary responsibility of manager is not to get is to get the job done effectively और efficiently. They can do this by giving the subordinates the authority and responsibility need to do their task. कैसे कर सकते हैं? बड़ा सिंपल सा है भाई, अपना खुद का काम पे ध्यान दीजिए, साथ ही साथ देखिए काम कंप्लीट करना है, ऑर्गेनाइजेशन गोल अचीव करने हैं, कैसे करोगे? जो रेगुलर एक्टिविटी है, रूटीन एक्टिविटी है, उसको आप अपने सबॉर्डिनेट्स को ट्रांसफर कर सकते हैं। सिंपल, यही बात बोला जाएगा। Employees development, employees get greater responsibilities to use their talent as a result of delegation. It enables individual to acquire the abilities that enable them to carry out the challenging task. भाई ऑब्वियसली डेवलपमेंट होगा नहीं होगा, अब उसको नई चीज़ सीखने को मिलेगी, चैलेंजेस फेस करेगा, नए टास्क देखने को मिलेंगे, वो अपने आप को प्रूव करेगा, तो उसका डेवलपमेंट होगा नहीं होगा? होगा। भाई एक ही तरह का पहले काम करता है, फिर उसको बोला भैया आज से तुम्हारे पास ये अथॉरिटी है, तुम ये सब चीज़ें ध्यान देना। जब उनको वो ध्यान देगा तो बहुत सारी चीज़ें सीखेगा, कैसे कैसे डिसीजंस लेते हैं, कैसे कैसे आपके पास सर्कमस्टांसेस आते हैं, है ना, तो डेवलप होगा फ्यूचर के लिए। So basically by offering them to the chance to put their skills to use and acquire experience working on project relevant to higher level position, delegation makes for a stronger future manager. तो कहीं ना कहीं आप उसको फ्यूचर के लिए तैयार कर रहे हो, क्योंकि अभी वो अब जो डिसीजंस लेगा वो हायर लेवल पे दे रहा है, उसको प्रोजेक्ट मिल रहे हैं जो पहले हाई लेवल वाले करते थे, उसको वो मिल गया, तो कहीं ना कहीं उसको हाई लेवल पोजीशन पे जो थिंकिंग प्रोसेस होती है, जिस तरह के डिसीजंस लेने होते हैं, जिस तरह के चैलेंजेस होते हैं, वो चीज़ सीखने को मिलेगी। जब वो चीज़ सीखने को मिलेगी तो कहीं ना कहीं फ्यूचर मैनेजर तैयार हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे कहना चाहता है motivation of employees. In the delegation, when the manager is sharing the responsibilities and authorities with the subordinate, it motivates the subordinate as they develop the feeling of belonging and trust. जैसे बताया कि भैया जब डेलीगेशन होता है, सब सुपीरियर जब उनको बोलता है भैया आज से तुम ये काम संभालोगे, तो कहीं ना कहीं एम्प्लॉइज के अंदर ट्रस्ट, बिलोंगिंगनेस डेवलप हो जाती है। अच्छा ये कंपनी मुझे अपना समझती है, कंपनी मुझ पर ट्रस्ट कर रही है, तो वो ज्यादा और अच्छी तरह करने की कोशिश करेगा, ज्यादा मेहनत लगाएगा काम करने को लेकर।
Some employees can be motivated by such kind of non financial incentive. भाई पैसा थोड़ी मिल रहा है अलग से, आपको काम अलग से दिया जा रहा है सीखने के लिए, तो इसके लिए अलग से पैसा नहीं मिल रहा, पर कहीं ना कहीं आपके लिए एक बूस्टर डोज की तरह काम करेगा, ठीक है। आपको लगेगा यार अच्छा मेरे को पद, मतलब मेरे को एक तरह से चैलेंज दिया गया या मुझे एक तरह से एक ऐसी अपॉर्चुनिटी मिली जहाँ अगर मैं साबित कर सकता हूँ तो फ्यूचर में कहीं ना कहीं दावेदारी हो सकती है मेरी एक मैनेजिंग पोस्ट के लिए, एक अच्छे ऊपर हाई पोस्ट के लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं मैनेजमेंट को दिखेगा कि हाँ बंदा, अ, डिसीजंस ले सकता है, अ, जो चैलेंजिंग टास्क है इसको अच्छी तरह एक्सेप्ट कर सकता है और उसको अच्छी तरह कंडक्ट कर सकता है। Clear. Facilitate organizational growth. When the manager delegate task to the subordinates, they bear in mind each subordinate qualification and capabilities while they transfer responsibilities and power. Obviously बात है, अब ऐसा तो है नहीं चलते फिरते आज से तू कर लेना है काम और आज से ये वाला काम तू कर लेना, ऐसा नहीं होता। मैनेजर काफ़ी टाइम से नोटिस करता है चीज़ों को, एनालाइज करता है, अरे यार इस बंदे का टैलेंट है, ये कर सकता है, उसको एक दो छोटी छोटी चीज़ देते हैं, फिर उसको देखता है डिसीजन मेकिंग पावर कैसा है, फिर देखता है हाँ यार कर पा रहा है, तो उसे क्वालिफिकेशन जो मैं इसको डिसीजन देने के लिए दे रहा हूँ या फिर जो मैं काम दे रहा हूँ, जो जॉब दे रहा हूँ, उसके अकॉर्डिंग उसके अंदर क्वालिफिकेशन स्किल्स है या नहीं है, अगर है तो फिर उसको वो काम दिया जाता है। ठीक है बेटा। The result in task division and specialization both of which are crucial for the expansion of the organization. तो इस तरह टास्क डिवीजन होगा तो ऑब्वियसली अगर मान लीजिए उसको जब काम देंगे और उस तैयार हो गया फ्यूचर मैनेजर के लिए, तो फिर उसको आगे अपन क्या कर सकते हैं, फ्यूचर के लिए क्या करते हैं, डेवलप कर सकते हैं, फ्यूचर के लिए उसको यूज़ कर सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशन ग्रोथ में यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट अगर बात करता हूँ basis of management hierarchy. Delegation establish superior subordinate relationship which is the base for hierarchy of manager. Obviously बात है ना, यही तो होता है, हायरार्की ऐसे तो बनती है, टॉप फिर ये फिर ये फिर ये फिर ये फिर ये, क्योंकि हमें पता है कि सबॉर्ड सुपीरियर जो है वो सबॉर्डिनेट को क्या करता है, पावर ट्रांसफर करता है, तो ऑब्वियसली सुपीरियर टॉप पे है और ये लोअर पे है, तो क्या बन गया, हायरार्की बन गई। तो जिसके पास जिसने पावर ट्रांसफर किया वो सुपीरियर है, जिसको मिला वो सबॉर्डिनेट है, हायरार्की बनी नहीं बनी, बन गई। Better coordination, when the tasks are delegated, authority and responsibilities are methodically split and personnel are held accountable for task failure. There is no duplication of effort thanks to this methodical division of labor and the organizational benefits of our good coordination. तो बेटर कोऑर्डिनेशन होता है, जिसको काम दिया पता है डुप्लीकेशन ऑफ वर्क होगा नहीं, तो कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेशन बेटर वे में बेटर हो जाती है, ऑर्गेनाइजेशन को उसका फायदा ही मिलता है, नुकसान नहीं होता। लास्ट कुछ बचे हमारे पॉइंट्स, और इसमें क्या कहना चाहता है, reduce the workload of the manager. Obviously हम पढ़ चुके हैं इसको। In the process of delegation the managers are allowed to share their responsibilities and work with the subordinate which help the manager to reduce the workload. Obviously first point हमने ये पढ़ा था इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन को लेके। Basis of superior subordinate relationship कहीं ना कहीं हमने हायरार्की से कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली पता है only the two parties involve होती है बेटा इसके अंदर, सुपीरियर सबॉर्डिनेट, जो सुपीरियर है वो अपने इमीडिएट सबॉर्डिनेट को काम देता है ये कंप्लीट करने के लिए, Are involved in the delegation process because superior would only delegate responsibility and authority to the subordinate when they have confidence in them. तो ये पता है हमें। It is a sign of a healthy relationship when superior subordinate relationship transfer होता है, तो उसको मोटिवेट भी करता है, बिलोंगिंगनेस ट्रस्ट वाला इशू जो होता है वो खत्म हो जाता है और उनके नए बिलोंगिंगनेस ट्रस्ट ऐसे फीलिंग आ जाती है, तो इन दोनों का रिलेशन भी क्या होता है, अच्छा हो जाता है। तो इसी के साथ हम बात करते हैं भैया कि डेलीगेशन जो है वो क्लियर हो चुका, एक दूसरे पे भरोसा दिखाया गया, ठीक है, एक दूसरे पे विश्वास दिखाया गया। साथ ही साथ हम बोल सकते हैं कि एक जना सारे काम नहीं कर सकता, इसलिए डेलीगेशन जरूरी है। It is necessary to delegate the responsibilities. तो अगली क्लास में पढ़ेंगे डिसेंट्रलाइजेशन को लेके। Till then take care, bye bye.